है वाट्सवाइज तो मैं हूँ स्कॉर्ण और आपको इसकॉर्ण एंगर की वीडियो बहुत सारे लीक्स वीडियो बहुत ज्यादे इंट्रेस्टिंग होने वाले सच्छली वीडियो को इस्टार्ट करते हैं तो गाइस नमबर 12 की बात करते तो पहली बार कैमरे में कैद किय है कि इंसान की आखों से निकलने वाली जो लाइट होती है जो आखों से निकलती लाइट उसे कैमरे में कैद किया गया गया दोस्तों और बताले दोस्तों इसे पहली बार एक मरीज के दौरा देखा गया जो कि एक मिशन चला था साइंस्टिस्ट दौरा तो बताले दोस्तो तो इसे एक अमेर्की इस्टिड रार्त महुत उनिवर्स्टी के वग्यानिकों ने रियल टाइम डेटा के जरी इसे दिखाया है जो कि गल्ले और सीर की रेडियेशन थरफी के दोरान आख से निकलने वाली जो लाइट होती है दोस्तों उसे कुछ संसर की मदद से संसर कैमरे होते दोस्तों उसकी मदद से इसे दिखाया है जो कि एक लाइफ डेटा के जरी इसे पब्ली के सामने पेस किया गया है ऐसे नमबर 11 की बात करें तो जापान की टोयेटा कंपनी CS के बेंड में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट को पेस कर चुकी है होने वाला प्रोजेक्ट दोस्तों वोवन सीटी के नम से इसका प्रोजेक्ट का नाम रखा गया है जो कि हर एक चीज आपको आटमेटेट देखने को मिलने वाली है तो यहां तो आपको बता दोस्तों इंसान को कुछ भी नहीं करना पड़ेगा इस सीटी के अंदर और इसका जो श्टार्ट अप होने वाला दोस्तों जो प्रोजेक्ट चालू होगा 2021 से स्टार्ट होने वाला है जो कि इसके फ्यूचर में आने वाले इसका बहुत ज़्याद उप्योग किया जाएगा जो कि इसमें हाइब्रेट वेरियंट देखने को आपको मिलने वाला है तो बदा जोस्तों इसका जो प्राइज आपको बता दे तो 1.8 करोड से लेके 2.1 करोड तक इसका प्राइज रखका जाएगा जो कि इसका ट्रक्कर होने वाला जैग्वार है स्पेस और BMW जेट फोर्स इसका मुगाबला होगा तो बता जोस्तों इसमें आपको 2 बेरेंटस इंजन देखने को मिलेंगे और एक पेट्रोल इंजन भी देखने को मिलने वाला है तो बता दोस्तों GLE 300D का डीजल इंजन आपको बता देखने को मिलेगा जिसमें आपको फोल्ड सिलेंडर लगे होंगे और इसका जो पावर है दोस्तों 256 होस पावर और जो टॉर्क जनरेट करता है वहीं पे आपको GLE 2400D का जो डीजल वैरियंट से आपको देखने को मिलेगा 3.0 लीटर का आपको इंजन देखने को मिलेगा और इसमें आपको जो पावर देखने को मिलेगा 330 होस पावर का इंजन मिलेगा जो की टॉर्क जनरेट करता है और इसका जो प्राइज बताया गया है दोस्तों 75 लैक प्लस इसका प्राइज बताया गया है गाईज नमबर 8 की बात करें तो मेरे पिता मेरी प्रेणा थे यह है नासा के नए अंतरिच यात्रियों के बीच भारतिय मेर की सभी चंद्रमा मंगल को जीतने के लिए तयार हो चुके दोस्तों बात कर रहे हैं हम दोस्तों राजा जान पुर्पुत्र चारी की तो सुक्रवार को इनके ग्यारन है नासा इसनात को के एक मिशन में थफलता बुरु अपने दो साल को कम्प्लीट कर लिए दोस्तों तो वे अंतरिच एजंसी के महत्तों का अंची भविष्ट के मिशन का एक हिस्सा बनने के लिए तयार है तो बदा दोस्तों अंतरिच अंतराश्टी स्टेशन में जो आंगे जो आने वाले उनके अपकमिंग मिशन है चंदर्मा पे महिला को ले जाने का और जो बुरिश जो जाने वाले चंदर्मा पे तो साथ इनका भी नाम आ सकता दोस्तों जो की आने वाले मिशन पे इनका नाम आने वाला है तो ये अपनी पूरी तयारी कर चुके मिशन के लिए आई दो नमबर 7 की बात करें तो दोस्तो आटो एक्सपर 2020 में जो फरवारी में होने वाला है तो वहाँ पे आपको Hyundai की i20 बिल्कु न्यू जेनरेशन कार आपको देखने को मिल सकती है और इसे भारती मार्केट में जून में इसे लॉंच किया जाएगा तो बता दोस्तो यह है वहाइचे बैक कार होने वाली Hyundai की तरफ से तो बतात दोस्तो इसमें आपको BAS6 का इंचन देखने को मिलेगा और बता दोस्तो इसमें दोस्तो PUL LCD का डिस्प्ले अंदर देखने मिलने वाला है और बता दोस्तो इसके जो लीकस आये दोस्तो बता दिये पहली कार होगी दोस् तो यह बहुत ही अमेजिंग डिजाइन के साथ इसमें भारती मार्केट में लॉंच करेगी टीबियास दोस्तो इसका जो इंजन का जो लीक सामने निकल किया है 220 CC के इसमें आपको इंजन देखने को मिलेगा और दोस्तो इसका जो इंजन की बात करें तो 8.500 RPM और 20 BHP का काटा देखता दोस्तो जो की जैपलीन के नाम से लॉंच के जाएगा भारती मार्केट पे और इसका दोस्तो जो प्राइज बताया जा रहा है 1,025,000 से लेके 1,30,000 की बीच में इसका प्राइज रखा जाना है भारती मार्केट में गाइज नमबर 5 की बात करें तो 10 जनरेशन इं दोस्ते में लॉंच किया है तो बदा दोस्ते अपको 2-in-1 टेंट डिस्पले देखने को मिलेगा और वाइफाई का सपोर्ट दोस्तो और 5G ब्रॉडवेंड का सपोर्ट भी देखने को मिलने वाला है गाइज नमबर 4 की बात करें तो दोस्तो फिल्लेंड के विज्यानी को ने दोस्तों हवा से प्रोटीन को बना रहे हैं तो बदा दोस्तों उनका दावा है कि दोस्तों इस दसक में सोय बीन के दामों को टक कर देगा तो दोस्तों बता दें आपको वहां के वेग्यानकों का कहना है जो की सोथ करता का कहना है अगर बिजली और सौर या हवा की उड़ से बनती है तो तो ये खाना बनाने में ग्रीन हाउस गेसलों को सरजन सून के बराबर हो जाएगा दोस्तों और कैर रहें तो अगर अगर उनका सपना सच होता तो ये खेती से जूड़ी कई तो इसे बहुत जल्दी मार्केट पे लाने वाला Samsung तो बता दोस्तों इस तकनीकों कियो आपको बहुत ही असानी से कर सकते हैं जिसके लिए आपको अपना फोन एक वर्टिकल इस्तिती में रखना होगा और एक आप कुछ भी टाइप करोगे तो वो भी आपका टाइप करने लगेगा और दोस्तों इसमें आपको गैलेक्सी फोल्ड को प्योग कर सकते हैं तो बता दे दोस्तों बहुत ही जाद इसका डिमांड आउने वाला आने वाले समय पे तो देखते इसका मर्कमेटर क्या प्रभाव पड़ता है इस सैमसंग की तरफ से CS के इवेंट में एक और खास प्रोटर को लांच किया गया है दोस्तों जो की है SSD T7 दोस्तों जो की एक फाइल टांस पर दोस्तों एक प्रोटेक्टर है आपको बता दे जिसमें आपको fingerprint की सुबिदा दोस्तों और बहुत सारे feature के साथ आपको देखने को मिलने वाली है तो बदा दोस्तों SSD T7 Touch की जो reading speed है दोस्तों 1050 mbps से लेके writing speed जोस्तों 1000 mbps तक है तो बदा दोस्तों SSD T5 को भी launch कर चुकी पहले भी Samsung जोस्तों जिसका बहुत अच्छा market पे response हुआ है इस दो नमर टूकी बात करें दोस्तों बढ़ती हुई टेकनोलजी को देखते हो दुनिया भार की सभी mobile company 5G smartphone launch करने की तैयारी में लगी हुई है तो guys Finland की company Nokia 63 commercial deal sign करने की जानकारी खोदी दिये दोस्तों तो बदा दोस्तों नहोंने sign कर चुके commercial deal की तो Nokia company पुरे दुनिया में फार्म जी solution उपलब्द कराना चाहती है दोस्तों Nokia के cloud में डोकोमो, Vodafone, software and telecom इटली जैसी company शामिल है तो executive ने यह भी कहा है कि इन 63 concerns low brands और meal brands और high brands समेथ traditional और cloud network architecture का access दिये जाएगा जितने इनके benefit की जानकारी मिलेगी Guys, Xiaomi की तरफ से MIUI 12 बहुत जल्दी launch हो सकता दोस्तों जिसमें आपको बहुत सारे feature देखने को मिलने वाले हैं तो पता है तो टीज गई जो फोटो इस नए user interface के dark mode feature को भी देखा जा सकता दोस्तों जिसमें आपको keypads लेका wrap, controls तक dark black color के साथ दिखाएगा तो टीज की गई फोटो जो इसका अंदाजा लगाया जा सकता है कि Android 10 पर अधारी ओप्रेटिक सिस्टम पर काम करेगा तो बहुत सारे feature साथ इसे market पे launch करेगी Xiaomi company और पता दोस्तों हाली में 11 MIUI 11 को भी launch कर चुकी company जिसका upgrade version MIUI 12 launch करने वाली है राइस नमबर 1 की बात करें तो 1 प्लास 8 प्रो गीग वेंच लिस्टिंग में देखा गया जो की 12GB RAM के साथ होगा market पे launch और इसका जो processor की बात करें तो Snapdragon 865 आपको processor भी देखने को मिलने वाला है जो की running करता है Android 10 OS पे system पे based है दोस्तों और इसका आपको जो display देखने को मिलेगा 120HZ refresh rate display देखने को मिलेगा जिसको company ने showcase किया था एक announcement की थी दोस्तों उस display की तो बात करते दोस्तों इसके price की तो इसका price बता जा रहा दोस्तों 52,000 प्लस इसका price बता जा रहा दोस्तों और ये 5G support के साथ इसे market पे company उतारने वाली है ऐस OnePlus की तरफ से खाज reward सामने निकलके यार दोस्तों नई technology के साथ नया screen पेज़ कर सकता यानि आज दोस्तों OnePlus जो की 13 जनवरी को इसे launch करना था तो बता दोस्तों आज यानि की चाइनम इसे launch कर दिया जाएगा तो guys बता दे 120HZ display आपको upcoming smartphone जैसे OnePlus 8 Pro और OnePlus 8 series में आपको देखने को मिलेगा जितने आपको दोस्तों OnePlus की जितने भी device कम से कम 19Hz तक आपको display देखने को मिल सकती है तो guys वीडियो पसंद आया हो तो like करिएगा, share करिएगा और subscribe जरूर करिएगा